नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BANKING CHRONICLE यूट्यूब चैनल पर। अगर आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे। दोस्तों ये PUZZLE की एक ऐसी ट्रिक है जिसको हम पलटने वाला कंसेप्ट बोलते हैं। काफी सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो पजल्स में आज भी बहुत पुराने पुराने तरीके यूज करते आ रहे हैं, जो तरीके आज से तीन चार साल पहले यूज किए जाते थे। इसी वजह से मतलब जो कंपटीशन है दोस्तों वो बढ़ते जा रहा है। बहुत से स्टूडेंट्स जो नए नए तरीकों को अप्लाई कर रहे हैं वो काफी जल्दी पजल्स को बना लेते हैं। तो अगर आप भी ये सब चीजें सीखना चाहते हैं पहले तो इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखिएगा, बहुत ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं रहेगा, एक ही PUZZLE मैं सॉल्व करवाऊंगा। पहले आप खुद सॉल्व कीजिए इसको, मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूं। आप इस क्वेश्चन को, वीडियो को पॉज कर लीजिए, पॉज करने के बाद आप इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करिए और देखिए कि आपको इसको बनाने में कितना समय लगता है। फिर उसके बाद मैं यहां पर आप लोगों को कुछ ऐसी चीज दिखाने वाला हूं इस PUZZLE को सॉल्व करके जो कि शायद आपने और कहीं नहीं देखी होगी। जो मेरे स्टूडेंट्स हैं, जो पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको तो पता होगा, लेकिन जो नए स्टूडेंट्स हैं इस वीडियो को आखिरी तक, आपसे PUZZLE बन भी जाए तो भी इस वीडियो को जरूर देखिएगा दोस्तों, क्योंकि कुछ नया सीखने को आपको लोगों को यहां पर मिलने वाला है। तो मैं थोड़ा सा यहां साइड हो जाता हूं, वीडियो को पॉज कर लीजिए, इस क्वेश्चन को बनाने की कोशिश करिए। तीन मिनट से ज्यादा आपको इसमें नहीं लगना चाहिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोगों ने कोशिश की होगी। चलिए अब स्टार्ट करता हूं मैं। तो यहां पर देखिए दोस्तों, हम इस क्वेश्चन को बनाते हैं। क्या बोल रहे हैं यहां पर, सबसे पहले तो देखिए eight person A B C D E F G H are sitting on a straight bench in the ground at an equal distance between each other but not necessarily in the same order. Some of them are facing north and some of them are facing south. मतलब कुछ लोग नॉर्थ की तरफ फेस कर लें, कुछ लोग साउथ की तरफ फेस कर रहे हैं। तो ज्यादातर लोग यहां पर क्या करते हैं, ऐसे अरेंजमेंट बनाते हैं। सबसे पहले एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, ठीक है। आगे आपको बोल रहा है H sit second to left of B, H sits at one of the extreme end. ध्यान से देखिएगा इस कंडीशन को। यहां पर क्या बोल रहा है, H sit second to left of B, H sits at one of the extreme end. तो बहुत से, मतलब आप में से जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको ये वाला कंसेप्ट नहीं पता है, तो वो क्या करते हैं कि H sits at one of the extreme end, एक बार एच को यहां पर लेते हैं, एक बार एच को यहां पर लेते हैं। काफी लोग ये चीज करते होंगे। अगर दोस्तों आप लोग ये चीज करते हैं तो कमेंट में जरूर बताइएगा कि हाँ हम ये चीज करते थे, लेकिन ये चीज करने की जरूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि ये दोनों ही पॉसिबिलिटी सेम है, कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। तो सॉल्व कैसे करना है इसको ध्यान से देखिएगा। अगर मैं एच को कहीं पर भी ले लूं, आपकी मर्जी, आप चाहे उधर ले लो, आप चाहे इधर ले लो, वो आपकी चॉइस है, एक ही बार लेना है, दो बार नहीं लेना है। अब यहां पर क्या करेंगे दोस्तों, हम बोला H sits at one of the extreme end, और एच जो था वो कहां पर बैठा है, second to left of B, मतलब बी यहां पर बैठा होगा, ऊपर की तरफ देख रहा होगा, तो फर्स्ट और सेकंड लेफ्ट में एच हो गया, ठीक है। अब देखिए क्या बोल रहा है, C sits third to right of G. C जो है वो थर्ड टू राइट में बैठा हुआ है जी से, इसको बना लेते हैं, ऐसे लिख देते हैं कि जी से थर्ड टू राइट में सी है। Neither C nor G sits near to E, G और सी दोनों ही ई के बगल में नहीं है, मतलब इनके नेबर में ई नहीं होना चाहिए, ऐसे क्रॉस कर देते हैं।
अब बोल रहे there are three person sit between B and E, तो बी और ई के बीच में तीन लोग बैठे हैं, तो यहाँ डायरेक्ट बना लेते हैं बी से एक दो तीन छोड़कर यहाँ पर बना देते हैं ई, तो ये कंडीशन भी हो गई हमारी। अब देखिए दोस्तों क्या बोल रहा है, A sit second to the right of G, A जो है वो जी के सेकंड टू राइट में बैठा हुआ है, यहाँ पर लिख लेते हैं ए जो है वो जी के सेकंड टू राइट में है। D does not sit at any of the extreme end of the bench, D जो है वो एंड पर नहीं बैठता, तो यहाँ लिख लेते हैं डी एंड पर नहीं होगा, क्रॉस कर देते हैं। आगे बोल रहे हैं immediate neighbour of G face opposite direction, G के जो इमीडिएट नेबर हैं ये दोनों के दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन फेस करते हैं। और क्या बोल रहा है, immediate neighbour of G face opposite direction, the one who sit at the extreme ends face opposite direction. तो एंड्स वाले ऑपोजिट देखेंगे तो यहाँ पर लिख देते हैं एंड्स ऑपोजिट। आगे आपको बोल रहा है C and D face same direction as G, तो सी डी और जी ये तीनों के तीनों सेम डायरेक्शन फेस करते हैं, ठीक है, तीनों के तीनों सेम डायरेक्शन फेस कर रहे हैं। E sits immediate right of D, E जो है वो इमीडिएट राइट में बैठा हुआ है डी से। अब दोस्तों ध्यान से सुनिए, डी जो है वो एंड पर नहीं बैठा, लेकिन ई जो है वो डी के इमीडिएट राइट में है, मतलब हम बोल सकते हैं कि डी अगर एंड पे नहीं आएगा तो यहीं पर आएगा, ऊपर देखेगा तभी इमीडिएट राइट में ई हो पाएगा, ठीक है, तो ये कंडीशन हमारी हो गई। अब इसके बाद क्या बोल रहा है आपको यहाँ पर देखिए, immediate neighbour of B face opposite direction, immediate जो बी के नेबर हैं ये दोनों के दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन फेस करते हैं, एक ऊपर तो एक नीचे, ठीक है। आगे बोल रहा है E faces same direction as F, E और एफ का डायरेक्शन सेफ है, सेम है, यहां लिख देते हैं ई और एफ सेम है। A does not face south direction, A जो है साउथ डायरेक्शन फेस नहीं करता, मैं लिख देता हूं यहां पर ए जो है वो नॉर्थ डायरेक्शन फेस कर रहा है। अब दोस्तों इसको सॉल्व करते हैं, हालांकि मैं पहले भी सॉल्व कर सकता था बट मैंने पूरा क्वेश्चन पहले पढ़ लिया, नोट कर लिया, अब मैं सॉल्व कर रहा हूं, ठीक है। आप पहले भी इसको सॉल्व कर सकते थे, ये कंडीशन डायरेक्ट सेट हो रही है। कैसे सेट होगी इस चीज को देखिए, यहां पर आपको क्या पता है भाई, जी और सी दोनों के दोनों ई के बगल में नहीं होने चाहिए, मतलब यहां पर नहीं हो सकते। अगर यहां पर नहीं हो सकते तो हमारे पास जी से दो छोड़कर सी के लिए सिर्फ और सिर्फ ये वाली जगह दिख रही है, ये वाली, ठीक है, जी और सी के लिए सिर्फ और सिर्फ ये वाली दो जगह दिख रही है। तो हम ये बोल सकते हैं कि भाई जी और सी में से कोई एक यहां पर होगा, जी और सी में से कोई एक यहां पर होगा, ऐसा बोल सकते हैं। अभी डायरेक्शन वगैरह रहने दीजिए, अभी डायरेक्शन नहीं सेट करना है, ठीक है। अब देखिए कि जी से एक छोड़कर ए चाहिए था, अगर मैं जी को यहां पर मानूंगा तो जी से एक छोड़कर ए नहीं हो सकता, जी से एक छोड़कर ए नहीं हो सकता। इससे हमको कंफर्म हो गया कि भाई जी यहां नहीं होने वाला, जी यहीं पर होगा, सी यहां पर कंफर्म था। चलो इसको सेट कर देते हैं, कंफर्म कर देते हैं। तो यहां पर जी जो है ये कंफर्म हो गया, सी जो है वो यहां पर कंफर्म हो गया। अब आप डायरेक्शन को सेट करो कि जी के राइट में सी है, मतलब जी ऊपर की तरफ देख रहा होगा, तो अभी फर्स्ट सेकंड थर्ड राइट में सी हो गया। जी के सेकंड टू राइट में ए है, तो जी से पहला दूसरा ए यहां पर आ गया, ये भी सेट हो गया। अब बचा क्या है आपके पास, एक ही नाम बचा है। कौन सा नाम बचा था, चलो देख लेते हैं। ए एफ बचा हुआ है, एफ को रख देंगे लास्ट में, ठीक। अब देखिए दोस्तों हमारे पास सारी चीजें सेट हो चुकी है, बस हमको क्या करना है, अब डायरेक्शन सेट करना है। तो डायरेक्शन कैसे सेट करेंगे, देखो जी के अगल बगल वाले ऑपोजिट है, अगर जी के इस तरफ वाला ऊपर देख रहा है तो ये डेफिनेटली नीचे की तरफ देखेगा, बी के अगल बगल वाले ऑपोजिट है, अगर बी के इस तरफ वाला ऊपर देख रहा है तो बी के इस तरफ वाला नीचे देखेगा। एंड्स वाले ऑपोजिट है, मतलब अगर ये नीचे देख रहा है तो ये ऊपर देखेगा। और किसका डायरेक्शन बच गया? सी, डी और जी सेम डायरेक्शन है, अगर डी ऊपर देख रहा है तो सी भी ऊपर देखेगा, जी भी ऊपर देखेगा, ठीक है। ई और एफ का डायरेक्शन सेम है, अगर एफ ऊपर देख रहा है तो ई भी ऊपर की तरफ देखेगा। तो ये आपका क्वेश्चन जो है वो सॉल्व हो चुका है। अभी काफी सारे लोगों को ये लग रहा होगा कि ये तो गलत हो गया सर आपका, क्योंकि ए जो था वो तो नॉर्थ फेस कर रहा है। काफी लोगों के दिमाग में ये चीज आ रही होगी कि सर ये तो गलत हो गया, आपने गलत बनाया है। फिर से सुन लीजिए, कुछ लोग सुनते नहीं है, नीचे कमेंट में लिख देंगे गलत है गलत है। तो ये गलत नहीं है क्योंकि नॉर्थ मैंने नीचे माना है, साउथ मैंने ऊपर माना है, क्योंकि आपके क्वेश्चन में कहीं पर भी ऐसा मेंशन नहीं किया गया है कि नॉर्थ आपको ऊपर ही मानना है या साउथ आपको नीचे ही मानना है, ऐसा कहीं पर भी आपके क्वेश्चन में मेंशन नहीं किया गया है। तो वो आपकी मर्जी है, आप चाहे उसको ऊपर की तरफ नॉर्थ मानो, चाहे आप नीचे की तरफ नॉर्थ मानो। अब यहां पर सवाल आता है दोस्तों कि अगर आपसे मैं कुछ क्वेश्चन पूछूं तो क्वेश्चन के आंसर भी चेक कर लेते हैं, बिल्कुल सही होंगे, आंसर के साथ मैं आप लोगों को मैच करके दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं कुछ क्वेश्चंस आप लोगों से पूछता हूं, पहले तो हम आंसर मैच करते हैं कि आंसर सही है कि नहीं। H G B A C D E F, H G B A C D E F, H G B A C D E F, बिल्कुल लाइन से है, सिर्फ वो जो एच है ऐसा दिख रहा है और हमारा आंसर इस तरफ से दिख रहा है ऐसा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई एक सवाल ले लेते हैं कि डी के थर्ड टू लेफ्ट में कौन बैठा हुआ है, तो आप यहां पर देखिए डी के थर्ड टू लेफ्ट में कौन है, डी नीचे दिख रहा है, पहला लेफ्ट, दूसरा लेफ्ट, तीसरा लेफ्ट, बी बैठा हुआ है। अब हमारे आंसर में देखते हैं डी के थर्ड टू लेफ्ट में कौन है, पहला लेफ्ट, दूसरा लेफ्ट, तीसरा लेफ्ट, बी बैठा हुआ है। एक और आंसर देखते हैं, अगर मैं आपसे पूछूं कि जी से फोर्थ टू राइट में कौन है, तो जी से फिफ्थ राइट देख लेते हैं। तो जी से फिफ्थ राइट कौन है भाई, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ई दिख रहा है। इसमें भी देख लेते हैं कि जी से फिफ्थ टू राइट कौन है, तो ये देखो जी नीचे देख रहा है, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, ई दिख रहा है। तो सारे आंसर आपके सेम आएंगे, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है दोस्तों। अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि how many person are facing south, तो गड़बड़ मत कर देना भाई, क्योंकि हमने साउथ ऊपर लिया है, ठीक है, तो गड़बड़ मत कर देना, हमने नॉर्थ नीचे माना है। तो साउथ फेस करने वाले एक, दो, तीन, चार, पांच, छह लोग हैं। इसके भी आंसर में देख लेते हैं कितने लोग हैं साउथ फेस करने वाले, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, टोटल इसके भी छह लोग थे जो साउथ फेस कर रहे हैं। हमारे आंसर में भी टोटल छह लोग हैं जो साउथ फेस कर रहे हैं। तो ये इसको बोलते हैं पलटने वाला कंसेप्ट। पलटने वाला कंसेप्ट मतलब क्या है दोस्तों, हम किसी भी एक फिगर को बनाकर, जैसे ये टिप दिख रही है इस तरफ, तो हम उसको बनाकर ऐसा पलट दे रहे हैं। मतलब आप पेज को बनाओ, पेज को पूरा 180 डिग्री में आप रोटेट कर दो, आपको एक्चुअल आंसर दिख जाएगा। तो ऐसे ही दोस्तों बहुत सारे टिप्स टिप्स तो नहीं बोलेंगे, ट्रिक्स ऐसे बहुत सारे होते हैं PUZZLE को सॉल्व करने में जो कि आप लोगों को बहुत ज्यादा यूजफुल रहेंगे अगर आप PUZZLE को जल्दी जल्दी सॉल्व करना चाहते हैं। विद इन टू टू मिनट्स अगर आप पजल्स बनाना चाहते हैं, आप लोगों ने देखा होगा बहुत से स्टूडेंट्स बनाते हैं, तो बहुत सारे तरीके होते हैं दोस्तों। थ्रेड मेथड, पलटने वाला कंसेप्ट हो गया, डॉट मेथड हो गया, तो ये सारे तरीके अगर आप सीखना चाहते हैं तो मेरा PUZZLE का एक नया कोर्स Unacademy पर लॉन्च हुआ है। उसमें अभी सिर्फ तीन क्लासेस हुई है दोस्तों। अगर आप उस कोर्स को देखना चाहते हैं, वैसे तो मेरे बहुत सारे PUZZLE के कोर्सेस हैं Unacademy पर और आपको सारे ही कोर्सेज देखने मिल जाएंगे अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो। तो Unacademy प्लस का आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। कोड है AL10, इस कोड को इस्तेमाल कर लीजिएगा दोस्तों, इससे आप लोगों को मैक्सिमम discount मिल जाएगा। Unacademy का ऐप डाउनलोड कीजिए, BANK EXAM का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए BANK EXAM सिलेक्ट करना है, गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करना है, ये कोड लगाना है, मैक्सिमम discount आपको मिल जाएगा। मेरी क्लास की टाइमिंग जो है दोस्तों वो है 10 बजे से लेकर साढ़े ग्यारह बजे तक। और ये क्लासेस जो PUZZLE का कोर्स मैं बता रहा हूं जो अभी स्टार्ट हुआ है, ये होता है वेंसडे, थर्सडे, फ्राइडे और सैटरडे। तो हफ्ते में ये चार दिन क्लासेस होती हैं डेढ़ घंटे की, और अभी सिर्फ तीन ही क्लास हुई है, उसकी भी आप रिकॉर्डिंग देख सकते हैं दोस्तों, तो मिस नहीं करिए। PUZZLE सीखना है, बेहतरीन तरीके से सीखना है तो इस कोर्स को जरूर देखिएगा। All the best, you can and you will. अगर आप चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहे।